नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है गगान और स्वागत है आटो न्यूस की इस एपिसोड में आज का एपिसोड अगर लेट अप्लोड होता है तो प्लीज मेरी ज्यादा गलती नहीं है उसमें दरसल मैं इस वक्त हूं चेरापुंजी और बांगलादेश बॉर्डर के बीच कही और यहाँ अभी तो पड़ रही है ठंड बहुत कड़ाके की अभी टेंपरेचर हो रहा है थ्री डिग्रीज और उसके उपर से बोलने जा रहा है और उसके उपर से नेटवर्ग नहीं है यहाँ पे तो यह प्रॉब्लम हो रही है मुझे अप्लोड करने में मैं शायद अग जिसे हम सोच रहे थे वह लांच हुई है अपाची आराट 310 नाम से गाड़ी बाइक और उसमें मिलेगी आपको 34 PS की पाउर और 27 यूटिमिंट का टॉक यह BMW के साथ डवलप किया गया 310 CC वाला इंजिन है जो कि TVS आफर करेगी और BMW गा 310 इंजिन वाली बाइक है वो भी शायद 2018 में आ जाए है प्राइज रखी के यह है 2.2 lakhs जो कि आं रोड आपको लगबग 2,30,25,000 के आसपास मिलनी शुरू हो जाएगी डिपेंड करता है सीट में कितना RTO टेक्स है उसके बाद में इस गाड़ी का वेट रखा गया है मतलब वेट है इसका 300 sorry 169 तो ठीक ठाक अच्छी बाइक हो जाएगी अगर चला के पता चलेगा वैसे तो लेकिन अच्छी बाइक लग रही है on paper definitely इसका अगर कोई टूरर वर्जन अगर इन फिचर आए तो वह भी बहुत जादा एप्रीशिट होगा क्योंकि 310cc का एंजन जो है टूरिंग बाइक डेफिनिटी ए कर पाईगी लेकिन हाथ है थोड़ी अच्छी परफॉर्मेंस ये कर पाए इंडिया के सब्सक्राइब देखते हैं और कैसा लोगों का रेस्वांस है रॉयल एंफिल हिमालियन की तरफ इंडिया में हिमालियन ठीक ठा कर गे थी कुछ जादा खास नहीं कर पाई थी रॉयल क्लासिक हुई या बुलिट हुई या क्लासिक 500 हुई यहीं विक्ती देखी है जादा और वाकि देखो हिमालियन ने ठीक ठा कर लिया था कुछ प्रावलम्स आई थी शायद उनकी वज़े से नहीं विक पाई एनिवेज के बाद अगली खिवर है मारुती सुजुकी की और स जो की साथ दिसमबर से लेकि सतरा दिसमबर तक चलेगा और आप अपनी मारुती सुजुकी की गाड़ी को मारुती सुजुकी अनेक्सा डीलर्शिप पर लेजा के वहां पर एक फ्री चेक अप करवा सकते हैं इस कैम में हर चेक अवेलेबल है यह अलगवग हर डीलर्स में म सब्सक्राइब कर देना चुरू कर देना शुरू कर दिया है मारँथी सुजुकी यूंड़ी औडी वॉक्सवेगन इस सब ने एरूंड डिसकाउंट देना शुरू कर देंगे इसके बाद अगली खबर है महिंदरा की और से महिंदरा ने ऐस एक्सपेक्टेड लाँच कर दिया है और यह आपको 15,500,000 से मिलना शुरू होगा 15,500,000 पर प्राइस सो ठीक है और यह 6-speed automatic gearbox के साथ भी अवेलिबल होगा लेकिन पता नहीं कितने लोग शायद महिंदरा का यह पेट्रोल इंजन लेना पसंद करें क्योंकि ओविसली लोग जो है देखते हैं मैलेज बगरा को भी औ और इंजन इतना दा मैलेज नहीं दे पाए का लेकिन हां एक कुछ ऐसे सिटी जैसे ही डैली वगरा में बड़े डीजन बैन है तो वहां पर शायद यह एंजन बहतर कर पाए थोड़ा थोड़ी से सेल्स ला पाए महिंदरा क्लिए और एक प्रेजन्स मार्केट में बनी रह यह गोल्ड विंग बाइक जो है लगबख सारे फीचर से लोड़े राती है डियुल क्लास आटमेडिक ट्रांस्विशन के साथ आती एक क्रूस कंट्रोल एडियस में अवेलिबल होंगे इस राइवल में हाले डेविट्सन की जी टी आई या जी टील जी टील अवेलिबल है और उसी प्राइस रेंज में भी अवेलिबल है तो डिफिनिल्टी एक चाहते हैं तो आप डैली और मुंबई से ही सकते हैं उसके बाद में टाटा मोटर्स ने अपना इलेक्टरिक वेकल जो थे इटिगॉर जो है उसका फर्स्ट बैच लांच कर दिया है या रिलीस कर दिय अब तक इंडोनेशिया में सबसे बड़ा मार्केट बन गया है अब तक इंडोनेशिया में सबसे जड़ा है अब इंडिया जो है वो सबसे बड़ा होंडा के लिए मार्केट टू इजर में बन गया है इंडिया के लिए इंडिया की दू इसके बड़ा है और अच्छा आगे उमीद करते है और अच्छी स्कूटर्स और बाइक समें हांडा की तरह से देखने को मिलें उसके बाद बस इतनी खबर है और कितनी खबर लोगे आज थोड़ी चंड वगरा भी लग रही है और बस उमीद कर सकते हैं आप के मेगाल्या जो मैं आज कवर कर रहा हूं उसके बाद में और 30 के व्लॉक्स जो है वो जल से जलाने शुरू हो जाए वीडियो चाने शुरू हो जाए दक लिए दोस्तों हेलमेट पहनेए सीट बेल पहनेए सुरुक्षी चलिए धन्यवाद